Hello guys, welcome back, this side Sanjiv Pandey और आप देख रहे हो EduHap. यहां पर आज हम बात करने वाले हैं कि English सब्जेक्ट एक ऐसा सब्जेक्ट है, मतलब इसमें ऐसा होता है कि नॉर्मली मतलब मेजॉरिटी बच्चे ऐसे होते हैं कि English में फेल तो नहीं होते, मेजॉरिटी बच्चों की बात कर रहा हूं, कुछ होते हैं जिनको बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है तो अलग बात है, नहीं तो English में फेल तो नहीं होते। <clears throat> इसमें क्या होता है, स्कोर करना है ना, मतलब 90 प्लस, 100 में से 90 प्लस लाना या 80 में से 70 प्लस लाना, 75 प्लस लाना, यहां पर जो है ना ज्यादा एफर्ट लगता है, और 80 में से 80 लाना खासकर। तो हालांकि ऐसे कुछ बोर्ड्स है जहां पर फुल मार्क्स नहीं दिए जाते, पर आपको पता है cbse में तो दिए जाते हैं। तो ऐसी कौन सी चीजें हैं जो टॉपर्स वो करते हैं और जिसकी वजह से उनको फुल मार्क्स तक दे दिए जाते हैं English जैसे सब्जेक्ट में। ठीक है, देखो मैं अपनी एक अपने टाइम की बात बता रहा हूँ बिफोर स्टार्टिंग विद दिस कि ना जब मैं सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ नाइन्थ में, नाइन्थ मेरे ख्याल से जब मैं गया तो मैंने ये चीज़ नोटिस करी कि भाई मैं कितना भी English में एफर्ट्स डाल रहा हूँ सब्जेक्ट के अंदर, पर एवरेज मतलब जैसे हंड्रेड में से सिक्सटी प्लस, सिक्सटी फाइव प्लस से ऊपर, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं आते थे। तो एक फैक्ट तो ये होता है कि स्कूल टीचर्स को लगता है कि ये बच्चा तो यार English में इसको इतने ही मिलते हैं, तो वो भी वो भी एक ट्रेंड होता है जिस वजह से उस स्कूल में हमको उस लेवल से ऊपर नहीं मिल पाता। एक ऐसा नहीं कि आप आप एकदम एक्स्ट्राऑर्डिनरी लिख रहे हो और फिर आपको मार्क्स नहीं मिला, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, पर एक ट्रेंड ये होता है। दूसरी बात ये होती है कि मैंने ना अपना आ, मतलब आंसर शीट कंपेयर किया था अपने एक दोस्त का, ठीक है, और English का जब मैं आ, जैसे मुझे सिक्सटी थ्री सिक्सटी फोर के अराउंड मिले थे, और जो फ्रेंड हंड्रेड में से, ठीक है, जिसको ninety three, ninety four, ninety five वैसे मार्क्स मिले थे, मुझे एग्जैक्टली मार्क्स उनका याद नहीं है, पर मैंने कंपेयर किया था और मैंने ये देखा कि भाई इतना बेहतरीन, मतलब ऐसे नहीं था कि इसी तरीके से मार्क्स मिल जाते थे। जब उस दोस्त ने जिस तरीके से जब एसे राइटिंग की थी, लेटर राइटिंग की थी, जिस ज़बरदस्त फ्रेजेस का, ज़बरदस्त हाई लेवल वर्ड्स का जिस तरीके से यूज़ किया गया था, ठीक है, और सिर्फ English ही नहीं, जो भी हिंदी में भी मैंने देखा था कि भाई वो ऐसे ही करता था कि अगर वो देश के बारे में लिख रहा है तो वो जो फ्रीडम फाइटर्स के अच्छे अच्छे लाइंस को भी यूज़ करता था, ठीक है। तो ऐसे होता है। अब उसके बाद हिंदी में मैंने अपने आप को चेंज किया, मैं प्रस्तावना मैंने प्रॉपरली पढ़ना शुरू किया तो हिंदी में तो मेरे काफ़ी इंप्रूव हुए, English में भी धीरे धीरे करके वो चीज़ हुई थी, ठीक है। तो बात ये निकल के आती है कि भाई आपको कहीं ना कहीं एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो रीडिंग का बहुत ज़्यादा यहाँ पर असर पड़ता है। चाहे आप न्यूज़पेपर रीड कर रहे हो, चाहे कंटिन्यूस रीडिंग की हैबिट है, कोई भी किताब रीड कर रहे हो आप, तो उसका एक एडवांटेज मिलता है, बिकॉज वहां पर सिर्फ आपका रीडिंग स्किल या पैसेज से सिर्फ नहीं इंप्रूव होता है वहां पर ग्रामर भी इनडायरेक्टली वो इंप्रूव हो रहा होता है। तो it is very important part of the subject. अब मैं यहाँ पर आपको 10 ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कलेक्टिवली आपको हेल्प करेंगे, ठीक है, फुल मार्क्स स्कोर करने में english के। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो मैंने यहां पर पॉइंट लिखा है ना, वो है स्पेलिंग। अब क्या होता है कि आपको पता है कि स्पेलिंग ऐसी चीज है जो ऐसा नहीं कि सिर्फ english में, हर सब्जेक्ट में स्पेलिंग अगर मिस्टेक होगा, एक ह्यूमन ब्रेन डिजाइन ही ऐसा है कि गलतियों को पकड़ने के लिए बना है। सही चीज पकड़ में नहीं आएगी, गलत चीज पकड़ में आ जाएगी। तो जब एग्जामिनर भी पेपर चेक करा ना, जगह जगह पर स्पेलिंग की मिस्टेक देखेगा ना, तो वो क्या हो जाएगा, हर जगह पे वो सर्कल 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 सर्कल, पूरा पेपर जो है उससे समझ में आ जाएगा कि नहीं यार इसका इस सब्जेक्ट ही वीक है, ठीक है। तो आपको बहुत खास कर स्पेलिंग वाले पार्ट पे, ठीक है, ध्यान देना चाहिए। अब मैंने जो बताया था रीडिंग, तो उस रीडिंग का एक और एडवांटेज ये होता है कि आप जब जितनी बार उसको देख रहे होते हो ना, तो स्पेलिंग का इमेज ही दिमाग में छप जाता है। सो, इसलिए यहाँ पर भी वो रीडिंग का इंपॉर्टेंस है। और जब आप जितना प्रैक्टिस भी करते हो लिख के भी, तो ठीक है ऑब्वियसली, और ऐसी स्पेलिंग जो थोड़ी सी डिफिकल्ट वाली है उसको तो खासकर आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है, खासकर उसको पढ़ना चाहिए। सो, स्पेलिंग वाले पार्ट पे आपको खासकर ध्यान देना है। When I am talking about English subject या कोई भी लैंग्वेज की बात कर रहे हैं, तो वहां पर बेसिक स्पेलिंग मिस्टेक्स को अवॉइड करें, बिकॉज वो ओवरऑल इंप्रेशन जो है आपका खराब करता है एग्जामिनर के सामने, ठीक है। और ये आपने अवॉइड कर दिया तो समझ लो कि आधे से ज्यादा प्रॉब्लम तो वहां पर सॉल्व हो जाएगी। Coming to the next point, stick to word limit. ये आपको लगभग हर टीचर बोलेगा, stick to word limit, don't write extra, क्योंकि इससे वो फर्स्ट वाला पॉइंट जो है ना वो इंप्लीमेंट हो जाता है कि अगर आपको बोला गया है कि भाई 50 से 60 शब्दों में लिखो, तो आपको कोशिश करनी है कि 50 वर्ड्स में लिखो। उसके दो फायदे हैं। पहला कि आपको english का पेपर नॉर्मली लैंग्वेजेस का पेपर लेंदी लगता है, मुझे तो लगता था, और काफी बच्चों से मैंने रिव्यू लिया हुआ है चीज। तो आपको वैसे ही टाइम कम मिल रहा है, तो आप क्यों दस वर्ड एक्स्ट्रा लिख के और अपना एनर्जी वहां पर डाल रहे हो। तो कम में जितना जो लोएस्ट वाला वर्डिंग वर्ड लिमिट है उसको पकड़ो आप, उसके हिसाब से लिखो। पहला फायदा ये हुआ। दूसरा फायदा ये हुआ कि जितना ज्यादा लिखोगे चांसेस ऑफ मिस्टेक्स उतना ज्यादा बढ़ जाएंगे। सो वो चीज अवॉइड करनी है। ओके, वर्ड लिमिट के हिसाब से लिखो। और cbse मैंने बताया टू द पॉइंट चीजों को आपको मार्क्स देता है, बहुत एक्स्ट्रा भरने वाले को कोई यहाँ पर, ठीक है, नॉर्मली हर बोर्ड का ये ट्रेंड बन चुका है। हर लॉन्ग आंसर में समरी मत लिखो। मतलब ये भी एक है ना कि आ, आपको कोई सवाल पूछा है, सिर्फ english की बात नहीं कर रहा, हिंदी या दूसरे सब लैंग्वेज में भी अप्लाई होता है कि आपको कोई क्वेश्चन पूछा है, लॉन्ग आंसर वाला टाइप में जो क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आप क्या करते हो, आपको पूरी समरी ज्यादा पता है कंपेयर टू उस क्वेश्चन का एग्जैक्ट आंसर। एग्जैक्ट आंसर आपको एक दो लाइन में आ रहा होगा, तो आप क्या करोगे, आप समरी लिखोगे, आगे पीछे कहानी लिखोगे और फिर वो एग्जैक्ट आंसर वहां पर लिख दोगे एक दो लाइन में। तो कोशिश करो, अब इसका मैं सोल्यूशन भी बताऊंगा कैसे कर पाओगे। कोशिश करो कि हर क्वेश्चन में आपको समरी नहीं लिखनी। मतलब मान लो आपको एक चैप्टर के दो तीन क्वेश्चन आ गए, हर बार वो समराइज समराइज आप लिख रहे हो तो उसका कोई वेटेज नहीं होता, ठीक है। तो कोशिश करो कि आप एग्जैक्ट आंसर के अराउंड में जो सिचुएशंस है वो बताओगे, ठीक है। ये कैसे करोगे, I come to that point. अगला है how to practice for reading, ठीक है। रीडिंग सेक्शन जो होता है या स्पेशली जो अनसीन पैसेजेस होते हैं, आजकल बहुत ही क्रिएटिव वे में चीजें पूछी जा रही हैं, तो रीडिंग सेक्शन के लिए या अनसीन पैसेज के लिए तैयारी कैसे करें, इसका एक बहुत, मैं आउट ऑफ द बॉक्स नहीं बोलूंगा, ज्यादा समय नहीं है अभी एग्जाम के लिए। तो आप क्या कर सकते हो कि देखो, इससे दो फायदे होंगे, मैं उस पॉइंट को भी मैं आगे कवर करूंगा। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, आप अपनी टेक्स्ट बुक का जो चैप्टर्स है, टेक्स्ट बुक के जो पोएट्रीज है, टेक्स्ट बुक की लाइन टू लाइन रीडिंग लगाओ, ठीक है। और वो करने से पहले एक और काम कर सकते हो, मतलब अगर आप कोई चैप्टर पहली बार पढ़ रहे हो, कोई भी चैप्टर पहली बार पढ़ रहे हो और लग रहा है कि नहीं इस चैप्टर के बारे में ज्यादा मुझे आइडिया नहीं है, what you can do is उस चैप्टर का पहले क्वेश्चंस पढ़ लो। ये आप अनसीन पैसेज एग्जाम के टाइम पे भी ये ये ट्रेंड को फॉलो कर सकते हो कि जो पैसेज है और नीचे क्वेश्चन दिया है ना, पहले क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार, उसके बाद जब पैसेज को आप रीड करोगे ना तो क्या होगा कि आपके एक सबकॉन्शियस में आपको उसका आंसर भी आप सेट कर पाओगे, अरे ये वाला लाइन तो हाँ ये वहां का आंसर है। क्योंकि अब ऐसा हो गया है कि अब कंसेप्चुअल चीजें पूछी जाती है। अनसीन पैसेज का जो क्वेश्चन भी तो होता है ना, वो डायरेक्ट ऐसा लाइन कॉपी करके यहाँ से यहाँ इतना दो लाइन ऐसे नहीं होता। कई बार ऐसे होता है कि आपको पूरा पैसेज पढ़ के कंसेप्ट को समझ के आपको कौन सा आंसर लिखना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करो, पहले क्वेश्चन पढ़ो और फिर वो पैसेज पे जाओ। मैं कमिंग टू दिस पॉइंट कि रीडिंग सेक्शन को इंप्रूव कैसे करें, तो उस उसका उसका जो है, इसके लिए मैं एक ही बताऊंगा कि आप टेक्स्ट बुक को लाइन टू लाइन रीड करो, अभी भी टाइम है आपके पास, ठीक है। उसका एडवांटेज ये होगा कि आपको कई बार वोकैब्स का भी काम होगा, कई बार ऐसे होगा कि वो चैप्टर का भी तो तैयारी हो रहा है आपका, ठीक है। मतलब बच्चे के बच्चों का नॉर्मल ट्रेंड ही वो ये है कि भाई वो वीडियोस के फॉर्म, मतलब जो वीडियो समरीज होते हैं वो देख लेते हैं, उनको लगता है चैप्टर हो गया। It is good for revision, पर अभी के लिए जब आपने चैप्टर पढ़ा ही नहीं है तो बहुत जरूरी है। और इवन वो पार्ट आपको अनसीन पैसेज, बिकॉज आप रीडिंग कर रहे हो ना, तो वो रीडिंग का प्रैक्टिस असल में आपको अनसीन पैसेज का प्रैक्टिस भी यहाँ पर हो रहा है। तो बेसिकली रीडिंग सेक्शन ओवरऑल आपको इंप्रूव करना है, लिटरेचर पार्ट भी इंप्रूव करना है। एक कॉमन तरीका ये है भाई टेक्स्ट बुक पढ़ो, ठीक है। टेक्स्ट बुक को लाइन टू लाइन पढ़ो, जो हार्ड वर्ड्स है जिसकी मीनिंग आपको समझनी चाहिए, वोकैबुलरीज, तो वो आप वहां पर वो आप उसकी मीनिंग लिखो। अब उसके लिए भी एक आएगा point, stay updated in case of formats. ये इसके साथ छेड़छाड़ बिल्कुल नहीं करनी है। This is very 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 important point कि जो भी फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट कई बार बदलता रहता है। मतलब मेरे टाइम पे तो था कि भाई एक साल मैंने लेफ्ट, मतलब एक साल मैंने इस तरफ एड्रेस लिखा था, अगले साल यहाँ एड्रेस लिखा था, फिर यहाँ पर लिखा था। तो हर साल जो फॉर्मेट है ना उस पर काफी जो है बदलाव होते हैं, हर साल नहीं होते बट बहुत फ्रीक्वेंटली होते रहते हैं। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर आपने एट्थ में या नाइन्थ में पढ़ा हो या एक साल दो साल पहले पढ़ा और वही फॉर्मेट फॉलो करने की कोशिश, मतलब ये चीज़, ये गलती मत करना कि आपको इस बार क्या क्या चीज़ें हैं उन सबका फॉर्मेट, राइटिंग सेक्शन में क्या क्या है उन सबका फॉर्मेट प्रॉपर जो है, डेट कहाँ लिखना है, है ना, टू कहाँ लिखना है, जो भी चीज़ें हैं वो फॉर्मेट प्रॉपरली आप लेटेस्ट सिलेबस के या लेटेस्ट पेपर के हिसाब से, है ना, आपको वो चीज़ फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए। फॉर्मेट गड़बड़ करोगे तो मार्क्स सीधे कट जाते हैं। तो फॉर्मेट जो है लेटेस्ट फॉर्मेट क्या चल रहा है उस हिसाब से आपको सभी राइटिंग सेक्शन के लिए आपको तैयार रहना है। इसके बाद डोंट यूज शॉर्ट फॉर्म्स और व्हाट्सएप लैंग्वेजेस। आजकल ऐसा हो गया ना कि व्हाट्सएप लैंग्वेजेस चल रहे हैं बहुत ज्यादा, है ना। मैसेज को एमएसजी लिख देते हैं, है ना, ओके को ओके लिख देते हैं, ओके लिखे लिख देते हैं, या व्हाट WhatsApp WhatsApp लिख देंगे। तो ये शॉर्टकट का जो इस्तेमाल है ना, ये आपके नंबर काट सकता है, इसके सीधे नंबर कट जाता है। तो ये बी केयरफुल वाइल, क्योंकि आपको बहुत ये लैंग्वेज यूज करने लगे हो आ, ये आजकल की कम्युनिकेशन में, तो ये चीज़ आपको अपने पेपर में नहीं लिखनी है, ये ध्यान रखना, नंबर कटेंगे इसके। <clears throat> सिर्फ समरी नहीं, डिटेल टेक्स्ट बुक करो। ये मैंने ऑलरेडी वहां पर कवर करा। इसका सिर्फ वीडियो समरी से काम नहीं चलेगा। आप लोग, बहुत लोग थोड़ा सा आलसी हो गए हो, ठीक है, उसमें आप क्या करते हो, चैप्टर की जो शॉर्ट फॉर्म भी समरी होती है आप वो देखते हो, आप टेक्स्ट बुक डिटेल में जहां पढ़ाया जा रहा है या फिर आप जब खुद रीडिंग कर रहे हो, दैट इज, उससे बहुत डिफरेंस क्रिएट होता है। तो इसमें आपको चाहिए कि आप एनसीईआरटी का लाइन टू लाइन जो है आपको पढ़ना है, ठीक है। उससे क्या फायदा होगा, उससे काफी वोकेबलरीज है ना, सिनोनिम्स, ठीक है, अपोजिट वर्ड्स, तो ये सब चीजें जो है आपको वो भी आएंगी। और दूसरा, जब आप चैप्टर पढ़ोगे तो उसमें कैरेक्टर्स के बारे में प्रॉपर आइडिया मिलेगा, है ना, बहुत जरूरी होता है ये। आ, क्या कौन से कौन से उसमें कैरेक्टर्स हैं, क्या क्या उनका पूरा स्टोरी लाइन क्या है। कई बार ऐसे होता है कि एक एक किसी चैप्टर का क्वेश्चन के आंसर में आप दूसरे चैप्टर का कैरेक्टर उठा कर डाल देते हो, ये सब चीजें होती कंफ्यूजन जब आपने इतनी डिटेल में नहीं पढ़ा हो।
ठीक है, ये एक बहुत सही तरीका है रिवाइज करने का भी। आपने हो सकता है स्कूल में चैप्टर आपको पढ़ाया गया हो, पर जब आप टेक्स्ट बुक से पढ़ोगे सही तरीके से, वो एक तरीके से रिवाइज भी हो रहा है, बहुत बढ़िया। And also you are practicing for the unseen passage as well. जितना रीडिंग लगाओगे, चाहे बुक हो, टेक्स्ट बुक हो या कोई भी किताब हो या न्यूज़पेपर हो, that will improve your reading या अनसीन पैसेज वाला स्किल। और दूसरा क्या, ग्रामर वाला पार्ट भी। ग्रामर के कई सारे क्वेश्चन तो आप, है ना, ये वर्ड जो ऑप्शन दिए होते हैं उसको सेट कर करके आप कई बार फिट कर लेते हो उसको। <clears throat> अगला है make your own vocab booklet. तो जब भी आप चैप्टर पढ़ रहे हो और आपको कुछ नए नए न्यू वर्ड्स टर्म्स आते जा रहे हैं, तो उसका एक बुकलेट अपना एक बनाओ जिसके अंदर आप वो वर्ड और उसकी मीनिंग भले ही नहीं पता, गूगल से उठा के सर्च करके आप लिख रहे हो, लेकिन वो करते जा रहे हो। ठीक है, this is very very important. और मैं आपको बता रहा हूँ, english सिर्फ आपके नाइन टेंथ के लेवल तक नहीं, उसके आगे भी इलेवन ट्वेल्थ के आगे भी इसका, जिसको रीडिंग बहुत अच्छे से आ रही है उसका लाइफ बहुत आसान होता है। बहुत सारी जगहों पे आपके मार्कशीट से ज़्यादा वो जो ये सारे स्किल्स है काम आते हैं, बहुत अच्छे, बहुत इंपॉर्टेंट स्किल्स है बेटा ये। ठीक है, अगला है, अब जब मैं जो पॉइंट्स बता रहा हूँ ये सब चीज़ें तब की है जब आप एग्जाम में, एग्जाम की तैयारी के हिसाब से कर रहे हो प्रॉपर। तो read what you write and write what you read. Effective reading can lead to effective writing. मतलब ऐसे होता है ना कि जैसे मैंने बताया अपने दोस्त का एग्जाम्पल, जहां पे वो बहुत अच्छे अच्छे फ्रेजेस यूज करता था, बहुत ही अच्छे वाले फ्रेजेस लिखता कि भाई नहीं यार ये किसी बहुत मैच्योर इंसान ने लिखा है। तो ये एक दिन में डेवलप नहीं होता ऑब्वियसली, पर कई बार ऐसे होता है ना कि आपका जो थिंकिंग स्किल है, आप अच्छा है, आप अच्छे वर्ड्स दिमाग में फ्रेम कर पा रहे हो, आप लिख भी सकते हो, लेकिन टाइम की कमी की वजह से या फिर आप सोच रहे हो नहीं पेपर छूट जाएगा, इन सब की वजह से आप जो लिख रहे हो, जो पुरानी आपने जो पिछली दो तीन लाइन लिखी है आप नहीं रीड कर रहे हो और आगे आगे बस आप लिखते जा रहे हो, तो होगा क्या पता है, कई बार वो बहुत ही नॉनसेंस टाइप का सेंटेंसेस बन जाता है। इसलिए जो लिख रहे हो उसको रीड करो, और जो रीड किया है या जो फ्रेजेस आपने समझे हुए हैं उसी के अकॉर्डिंग लिखो, ये बहुत जरूरी है। ठीक है, मतलब मैंने देख कई बार ऐसे होता है ना, आप जब कोई एसे लिख रहे हो या फिर कोई आंसर ही लिख रहे हो, तो जब आप प्रॉपरली दिमाग में फ्रेम कर पा रहे हो वही चीज लिखनी है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और आपने जो लाइन लिखी है पिछली दो तीन लाइन या शुरुआत से एक बार रीड करो कि हाँ भाई यहाँ पे कैसे जा रहा है, flow, how is the flow, flow going on, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला देख लो। अब ये है कि भाई जैसा मैंने बताया कि भाई english का पेपर ना ऐसा होता है कि काफी लेंदी जाता है, काफी चीजें होती है लिखने को करने को, लेंदी जाता है। तो आपको बहुत जरूरी है कि लेटेस्ट पेपर को प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है, जो भी लेटेस्ट पैटर्न आया हुआ है इस साल का उसके हिसाब से प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है, और टाइम लिमिट सेट करें पर क्वेश्चन, जो भी मार्किंग स्कीम है वो सबको समझते हुए, ठीक है, अपना खुद का एक ऐसा बना लो एक शीट जहां पर आप, आपको पता होना चाहिए इस सेक्शन में मैं कितना टाइम जाना चाहिए, लॉजिकली डिवाइड करके टोटल टाइम को, और हर सवाल के लिए हर सेक्शन के लिए कितना टाइम अलोकेट होना चाहिए वो आपके दिमाग में होना चाहिए।
So that you can set कि भाई मेरा सेक्शन ए इतने टाइम में होना चाहिए, सेक्शन बी इतने टाइम में, सेक्शन सी इतने टाइम में, वो पूरा प्लानिंग आपका होना चाहिए। सिर्फ वो लिखने से नहीं होगा, you have to practice many question papers, ठीक है। एटलीस्ट कुछ नहीं तो भी कम से कम चार बार, पांच बार, छह बार प्रैक्ट-, छह बार, छह पेपर्स आप प्रैक्टिस करोगे ना, तो उसका क्या होगा एडवांटेज कि भाई you will get the flow कि भाई मेरा ये इस बार इतने, इतने घंटे में हुआ, ढाई तीन घंटे में हुआ या साढ़े तीन घंटे में हुआ, अगले बार मैं उसको और तेज करूंगा कौन से सेक्शन में, तो वो सारी चीज़ें भी आपको करनी है, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होगा पेपर प्रैक्टिस करना। प्रेजेंटेशन अगेन इंपॉर्टेंट पार्ट, कम से कम शुरुआती पार्ट में कोशिश करो ज़्यादा काटू पुटी नहीं करो, थोड़ा हैंड राइटिंग मेंटेन करो स्टार्टिंग के कुछ चार पांच पेजेस में, ठीक है। उसके बाद भी एकदम औकात नहीं दिखा देनी है, थोड़ा सा हिसाब से लिखना है। एंड हाईलाइट कीवर्ड्स, ये तो ऑफ कोर्स सभी, अ, सब्जेक्ट्स के लिए लागू होगा, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि यू हैव टू प्रैक्टिस जितना हो सकता है लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर को प्रैक्टिस करो, नो दी फॉर्मेट्स, ठीक है। और रीडिंग के लिए मैंने आपको बताया कि एनसीईआरटी को compulsorily line to line read करो, अभी भी टाइम है। इसी के साथ मतलब this point will obviously help you, अगर आप, uh, सही से फॉलो करते हो बहुत फायदा होगा। एंड, uh, टारगेट करो, एम करो कि भाई 80 ऑन 80 या 100 का पेपर तो 100 ऑन 100, ये, uh, बहुत ज़रूरी है, ठीक है, सभी के लिए कि एम बड़ा रखें। और english ऐसा है कि भाई देखो बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, पर जितना है ना उसको अच्छे से सिस्टमेटिकली करोगे, एक दिन में ना तो ग्रामर इंप्रूव होता है, एक दिन में ना तो रीडिंग सेक्शन इंप्रूव होता है, राइटिंग के लिए फॉर्मेट समझ सकते हो, लेकिन वो जो लेवल ऑफ जो वर्ड सिलेक्शन है ना, वो सब चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। और जितना ज़्यादा रीडिंग करोगे आप उतना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो उसके लिए कम से कम अभी जो टाइम बचा है उसमें एनसीईआरटी को प्रॉपरली रीड करोगे। एंड इसी के साथ वीडियो करता हूँ एंड पढ़ाई करते रहें। All the very best.
Download the app now.